लाल सागर में यमन के हूती के हमलों की वज़ा से अमेरिका की अगवाई में पस्चुमी देशों को जटके पे जटके लग रहे हैं। हाल ही में जर्मनी का युद्पोत हैसेन लाल सागर छोड़ कर वापस जर्मनी चला गया था। जिसे यूरोपियन यूनियन के सैनने अभिहान के तहट फरवरी दोहजार चौबिस में लाल सागर में भेजा गया था। इसके बाद अमेरिका का USS Dwight D. Eisenhower भी लाल सागर छोड़ कर पूरवी भूमद्य सागर की तरफ रवाना हो चुका है। जानकारों का मानना है कि हूती ने लाल सागर में अमेरिका और पश्चिमी देशों की जोर आजमाईश को धूल चटा दी है। जिसकी वज़ा से अब एक एक करके पश्चिम के युद्पोत लाल सागर से मैदान छोड़ कर जा रहे हैं। और मार्च के महीने में ही हूती के नेता अब्दुल मलिकल हूती ने कहा था कि इसराइल से जुड़े जहाजों को केप अफ गुड होप की और हिंद महा सागर से गुजरने से रोकने के लिए वो अपने हमलों को और ज़्यादा दूरी तक बढ़ाएंगे। और अब इस सब के बीच लाल सागर में हूती के हमलों में एक बड़ी तेजी देखने को मिल रही है। अमेरिकी MQ-9 ड्रोन को मार गिराने के बाद हूती के होसले और बुलंद हो गए हैं। और अब हूती ने एक बार फिर से लाल सागर में एक नहीं बलकि चार हमले करके भूचा ला दिया है। सबसे पहले उसने कमर्शल जहाज बुलकर साइकलेट्स पर एक मिसाइल से हमला किया है। हूती का कहना है कि उसका ये हमला एक दम सटीक रहा है। इसको लेकर UK Maritime and Trade Operations ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा है कि इस हमले में जहाज को नुकसान पहुचा है लेकिन उसका चालक दल सुरक्षित है। जहाज फिलाल अगले बंदरगाह के लिए आगे बढ़ रहा है। Maritime Traffic Data के मुताबिक इस जहाज पर माल्टा का ज्छंडा लगा हुआ था जो उत्तर की तरफ लाल सागर से होते हुए स्वेज नहर की तरफ जा रहा था। Equisis के मुताबिक ये जहाज पूर्वी भूमद्दे सागर में जहाजों के बेड़े का हिस्सा था। वहीं इस हमले को लेका रहूती के प्रवक्ता ब्रिगेडिया जनरल याया साहरी ने कहा कि इस जहाज पर हमला इसलिए किया गया क्योंकि वो इस महीने 21 अपरेल को उमल रश्रश इलट बंदरगाह की तरफ जा रहा था। वहीं खैसे करिक पनार आम या करतंब उ बंदरगा एस्टाराइं पानार इसलिए प्को उजहाज के भैसे कि अजहाज़े झाला मुशा इसलिए हमलेे हैं इसलिए जहाज discन selective में देला इसलिए करिए बंदेदेल इसलिए भान मुने इसलिए वानार पाधित इसलिए आमाल आपको बता दे कि हालिया दिनों में कमर्शल जहाजों पर हूती का ये सीधा हमला है जिसमें किसी जहाज को नुकसान पहुँचा हो इस से पहले 26 अपरेल 2024 को हूती ने पनामा के जहंडे वाले एंड्रोमेडर स्टार जहाज पर एक मिसाइल हमला किया था इसके अलवा दूसरा हमला हूती ने MSC कंपनी के MSC ओरियन कंटेनर जहाज पर किया है आपको बता दे कि इस जहाज पर पूर्तगाल का जहंडा लगा हुआ था लेकिन इसके मालिक इसराइल अरबपती ओयल याल ओफेर है बड़ी बात यह है कि MSC ओरियन कंपनी इसराइली अरबपती याल ओफेर की है और इस कंपनी के कई जहाजों पर हुटी ने मिसाइल हमले किये है मार्च 2024 में हुटी ने MSC Sky 2 पर भी एक हवाई हमला किया था और अब 29 अपरेल 2024 को हुटी ने बुलकर साइकलेट और MSC ओरियन पर हमला किया है इसके बाद हुटी ने अमेरिका के दो युदपोतों पर ड्रोन अटेक किया जिसे अमेरिकी युदपोतों ने इंटरसेप्ट करके मार गिराया अमेरिकी समुद्री प्रशासन के अनुसार हुटी ने नवंबर से अब तक इस शेतर से गुजडने वाले जहाजों पर पचास से ज्यादा हमले किये है एक जहाज को जब्त कर लिया है और दूसरों को डुबो दिया है भुटी का कहना है कि जब तक इसराइल गाजा में अपने हमले बंद नहीं करता तब तक ये हमले जारी रहेंगे